आज की जो वैकेंसी है ये आपको रेलवे की तरफ से देखने के लिए मिल रही है। इंडियन रेलवे की तरफ से आपको वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है। ये कोई पीएसयू नहीं है, बिल्कुल रेलवे की तरफ से ही वैकेंसी अभी निकल कर आ रही है। जो भी कैंडिडेट इसमें इंटरेस्टेड होंगे, एलिजिबल होंगे, जरूर से इसमें अप्लाई कीजिएगा। इससे पहले मैं आपको वीडियो बनाया था जिसमें कि पीएसयू से वैकेंसी निकल कर आई थी। अभी इसमें पीएसयू से नहीं है, रेलवे की तरफ से ही वैकेंसी जारी की गई है, जिसके बारे में आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। जिसमें कि डिप्लोमा वाले के लिए वैकेंसी है और बी बी टेक वाले दोनों के लिए वैकेंसी है। यहाँ पर बहुत सारे ब्रांच हैं, जैसे कि सिविल, मैकेनिकल, जो भी लीडिंग ब्रांच है उनके लिए यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है। तो जरूर से आप लोग इसमें अप्लाई कीजिएगा, ट्राई कीजिएगा। इसमें आपको अच्छी खासी यहाँ पर सैलरी भी मिलती है। जो भी आपको रेलवे में RRB JE में आपको सैलरी देखने के लिए मिलती है, वही आपको यहाँ पर सैलरी देखने के लिए मिलेगी। और ऑल इंडिया से कहीं से बिलोंग करते हैं जरूर से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। कोई भी रिस्ट्रिक्शंस इसमें नहीं रखा गया, आप किसी भी स्टेट से बिलोंग करते हैं जरूर से आप इसमें एलिजिबल हैं अप्लाई करने के लिए। तो चलिए डिटेल में डिस्कस करते हैं और सभी कुछ मैं आपको बारी बारी से बताता हूँ कि कौन कौन इसको अप्लाई कर सकता है, कैसे अप्लाई करना है, क्या लास्ट डेट रहने वाली है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया रहने वाली है, कितनी एप्लीकेशन फ़ी रहने वाली है, सभी कुछ आपको आगे वीडियो में जानने के लिए मिलेगा। और इसको कैसे अप्लाई करना है वीडियो के लास्ट में मैं आपको अप्लाई करके भी दिखाऊंगा और इनसे रिलेटेड जो भी लिंक्स है मैं आपको प्रोवाइड करूंगा डिस्क्रिप्शन में। तो आप लोग जरूर से पहले वीडियो को देख लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद अगर आप इसमें एलिजिबल होंगे और इंटरेस्टेड होंगे तो आप लोग इसको अप्लाई करने के लिए जाइएगा। चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। इस चैनल के माध्यम से आपको डिप्लोमा, बी बी टेक और I T I only technical field की जॉब्स वैकेंसी की अपडेट मिलती रहती है। तो जरूर से चैनल को सब्सक्राइब करके रखिएगा, साथ ही बेल आइकन प्रेस करके ऑल सेलेक्ट जरूर से करके रखिएगा, ताकि जब भी मैं वीडियो अपलोड करूँ तो उसकी जो notification है सबसे पहले आपको मिलेगी। और बहुत सारे ऐसे जॉब्स वैकेंसी आते हैं जिनका मैं वीडियो नहीं बना पाता, वो मैं अपने टेलीग्राम पर, इंस्टाग्राम पर, व्हाट्सअप ग्रुप्स में डाल देता हूँ। तो आप लोग जरूर से ज्वाइन होकर करिएगा। सभी का जो लिंक्स है मैं आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दिया हूँ। और आप कमेंट सेक्शन में अपना जो भी ब्रांच है, कौन ब्रांच से आप बी बी टेक कर रखे हैं, कौन ब्रांच से आप डिप्लोमा कर रखे हैं या अकाउंट से ट्रेड से I T I कर रखे हैं, कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा, ताकि आने वाले जो वीडियोज़ हैं आपसे रिलेवेंट आपको देखने के लिए मिले। देख सकते हैं ये इसका ऑफिशियल एडवर्टाइजमेंट नोटिस है और ये जो वैकेंसी आ रही है वेस्ट सेंट्रल रेलवे की तरफ से, बिल्कुल रेलवे की तरफ से ये वैकेंसी अभी आउट की गई है। आपको पता होगा पिछले जो नोटिस आया है आरआरबी की तरफ से, रेलवे की तरफ से, जिसमें ये बताया गया है कि RRB JE की जब तक परमानेंट वैकेंसी नहीं आ जाती है तब तक आपको आरआरबी की तरफ से जो भी काम पूरे करने के लिए कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर वैकेंसी ये लोग निकालेंगे। तो वही अभी ये कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर आपको ये वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है, जिसमें कि वेस्ट सेंट्रल रेलवे में अभी आप लोगों को जॉब्स होने वाली है कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर, जब तक कि RRB JE की परमानेंट जॉब्स नहीं आ जाती है। इसका ये डिटेल notification है और इसमें सभी कुछ डिटेल्स में दिया गया है। बहुत सारे यहाँ पर ब्रांच के लिए वैकेंसी अभी आउट की गई है। इसका notification नंबर यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा। लास्ट डेट की बात करें तो ट्वेंटी ऑफ फरवरी 2023 इसका लास्ट डेट है। रात के तेईस उनसठ यानी कि रात तक आप लोग बारह बजे तक आप लोग इसको अप्लाई कर पाएंगे। तो इसका जो लिंक है मैं सभी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और ये जो पीडीएफ है टेलीग्राम चैनल पर मैं डाल दूंगा, तो वहाँ से आप लोग ज्वाइन होकर के रहिए, वहाँ पर आपको ये देखने के लिए मिल जाएंगे। यहाँ पर अभी जो वैकेंसी है टेक्निकल सुपरवाइजर या टेक्निकल एसोसिएट, जो मैं आपको बताया था कि अभी जो रेलवे का RRB JE का जो वैकेंसी है उसका नाम चेंज करके ये लोग कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर उसका टेक्निकल एसोसिएट या टेक्निकल असिस्टेंट नाम देकर के वैकेंसी निकालते हैं, जिसमें कि अभी यहाँ पर वैकेंसी देखने के लिए मिल रही है technical supervisor, technical associate, junior technical associate works. इसमें इलेक्ट्रिकल, टेलीकम्युनिकेशन, सिविल सभी के लिए वैकेंसी है। इसमें टोटल पोस्ट की बात करें तो थर्टी पोस्ट के लिए अभी ये वैकेंसी आउट की गई है। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा इस तरीके से रिजर्वेशन और वैकेंसी, नंबर ऑफ वैकेंसी यहाँ पर दी गई है। पहला जो पोस्ट है जूनियर टेक्निकल एसोसिएट वर्क्स का, इसमें सिविल वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगा टेलीकम्युनिकेशन में, जिसमें कि सीनियर टेक्निकल एसोसिएट और जूनियर टेक्निकल एसोसिएट दिया गया है, जिसमें डिप्लोमा और बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा senior technical associate O H E और junior technical associate O H E. यहाँ पर आपको वैकेंसी देखने के लिए मिलेगी। और इसकी जो मिनिमम एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, यहाँ पर वर्क्स जो डिपार्टमेंट है जूनियर टेक्निकल एसोसिएट वर्क्स, इसमें आप लोग देख पाएंगे डिप्लोमा थ्री ईयर का अगर आप कर रखे हैं सिविल इंजीनियरिंग में, और में करके अगर आप बीएससी दिया है, अगर आप सिविल इंजीनियरिंग में थ्री ईयर का ड्यूरेशन का अगर आप बीएससी भी कर रखे हैं तो भी अप्लाई कर पाएंगे। और, और में करके यहाँ पर दिया गया है कि अगर आप बैचलर डिग्री, अगर आप बी बी टेक कर रखे हैं सिविल इंजीनियरिंग में तो भी आप इसमें एलिजिबल हैं, अप्लाई कर सकते हैं। तो जो भी सिविल वाले हैं डिप्लोमा या बी बी टेक कर रखे हैं वो लोग अभी इसमें ट्राई कर सकते हैं, अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर आपको टेली वालों के लिए, जिसमें कि सीनियर टेक्निकल एसोसिएट और जूनियर टेक्निकल एसोसिएट, इसमें मिनिमम क्वालिफिकेशन क्या रखा गया है तो यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगी four year bachelor degree in electrical, electronics, information technology, communication engineering और एमएससी इलेक्ट्रॉनिक्स में अगर आप कर रखे हैं तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। साथ ही साथ यहाँ पर और में करके दिया गया कि और combination of any sub stream of basic stream of electrical, electronics, information technology या कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग, इसके सब ब्रांच या सब स्ट्रीम्स के किसी कम्बिनेशन से भी कर रखे हैं तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। नेक्स्ट वैकेंसी यहाँ पर जूनियर टेक्निकल एसोसिएट का जो है, इसमें थ्री ईयर का डिप्लोमा अगर आप ये सब branch electrical, electronics, information technology और कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग और अगर आप बी बी टेक कर रखें, इसमें ओनली डिप्लोमा वालों के लिए दिया गया है। तो अगर आप इसमें जूनियर टेक्निकल एसोसिएट में डिप्लोमा और सीनियर टेक्निकल एसोसिएट में बी बी टेक वाले अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पर आपको ओ एच ई में है, यहाँ पर आपको देखने के लिए मिलेगा फोर ईयर का बैचलर डिग्री अगर आप इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में कर रखे हैं तो इसमें अप्लाई कर पाएंगे सीनियर टेक्निकल एसोसिएट में। और जूनियर टेक्निकल एसोसिएट में अगर आप थ्री ईयर का डिप्लोमा कर रखे हैं अगर इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। और बीएससी ग्रेजुएशन कर रखे हैं इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग में तो भी आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। तो ये था इसका क्वालिफिकेशन डिटेल्स इन्फॉर्मेशन। इनमें से अगर आप किसी भी पोस्ट में एलिजिबल होते हैं और अगर पोजेज करते हैं ये क्वालिफिकेशन तो आप इसमें अप्लाई कर पाएंगे। इसके अलावा जो भी यहाँ पर क्वालिफिकेशन डिटेल्स यहाँ पर दिया गया, जो भी क्राइटेरिया दिया गया, सभी मैं आपको बारी बारी से बता रहा हूँ। आप जो डिप्लोमा या बी बी टेक कर रखे हैं उसमें आपको मिनिमम स्कोर करने होंगे। आपका जनरल कैंडिडेट अगर आप हैं तो मिनिमम सिक्सटी परसेंट मार्क्स से पास होने चाहिए। अगर आप ओबीसी कैटेगरी में आते हैं तो मिनिमम फिफ्टी फाइव परसेंट मार्क्स से पास होने चाहिए। और अगर आप एससी एसटी कैंडिडेट आते हैं तो मिनिमम फिफ्टी परसेंट मार्क्स से पास होना जरूरी है। ये इसमें क्राइटेरिया दिया गया है। उसके बाद यहाँ पर आपको relevant position प्रोफेशनल एक्सपीरियंस से रिलेटेड यहाँ पर दिया गया है, जिसमें कि अगर आप यहाँ पर मिनिमम वन ईयर का आपको एक्सपीरियंस मांगा गया है, जो कि गवर्नमेंट पीएसयू या सेमी गवर्नमेंट कहीं पर भी किया है, तो आप इसमें लगा करके अप्लाई कर सकते हैं। ओनली वन ईयर का एक्सपीरियंस सिविल वालों के लिए चाहिए। तो अगर आप कहीं पर भी काम किए हैं ओनली वन ईयर भी, तो आप इसमें भी अप्लाई कर सकते हैं, ट्राई कर सकते हैं। अगर इसमें आपको होता है तो यहाँ पर भी आपको एक्सपीरियंस मिल जाएगा, जो कि रेलवे का रेपुटेड ऑर्गेनाइजेशन में आपका एक्सपीरियंस होगा, तो आपको बाहर आपको आसानी से दूसरे जगह कहीं पर भी आपको आसानी से जॉब मिल सकती है। उसके बाद जो यहाँ पर टेलीकम्युनिकेशन सीनियर टेक्निकल और जूनियर टेक्निकल के लिए है, इसमें भी आपको मिनिमम दो ईयर के लिए सीनियर के लिए और जूनियर टेक्निकल एसोसिएट के लिए वन ईयर का, जो कि सभी में गवर्नमेंट पीएसयू या सेमी गवर्नमेंट यहाँ पर लिखा गया है। तो कहीं पर भी काम किए हैं आप इसमें लगा करके अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद की जो पोस्ट है senior technical associate O H E और ओ एच ई इलेक्ट्रिकल वालों में, इसमें भी दो ईयर का और एक ईयर का एक्सपीरियंस मैंडेटरी है, तो ये आपके पास होना चाहिए। अब बात कर लेते हैं कि एज लिमिट क्या रहने वाली है। तो सीनियर टेक्निकल एसोसिएट का जो भी पोस्ट है उसके लिए एज लिमिट 21 से लेकर के 35 के बीच में आपका एज होना चाहिए। वहीं पर बात करें जूनियर टेक्निकल एसोसिएट सिविल वाले और जो भी सारे बच गए यहाँ पर पोस्ट हैं, इनके लिए आपको 18 से लेकर के 33 के बीच में आपका एज होना चाहिए। इसमें आपको कुछ रिलैक्सेशन भी मिल जाएगा, जैसे कि for S C S T category के लिए फाइव इयर्स का और O B C category candidate के लिए थ्री इयर्स का आपको यहाँ पर रिलैक्सेशन देखने के लिए मिल जाएंगे। अब बात कर लेते हैं कि इसमें आपको कितनी एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे। तो यहाँ पर दिया गया है कि आपको दो सौ पचास रुपये एप्लीकेशन फ़ी पे करने होंगे for S C S T women candidate और minorities and economically backward class के कैंडिडेट को यहाँ पर दो सौ पचास रुपये पे करने होंगे। बाद बाकी जो भी बच गए सभी कैंडिडेट को पाँच सौ रुपये पे करने होंगे। अब बात कर लेते हैं कि क्या इसमें सिलेक्शन प्रोसेस रहने वाली है, किस तरीके से आपका इसमें सिलेक्शन होगा। तो इसमें स्क्रीनिंग क्राइटेरिया में पहला क्राइटेरिया दिया गया है कि जो भी आपका मार्क आया है, जो भी डिप्लोमा बी बी टेक में जो भी आपका मार्क आया है, उसका यहाँ पर 40% वेटेज रहने वाली है। जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख सकते हैं 40% में भी 25 और 15 का यहाँ पर क्राइटेरिया दिया गया है। वो किस तरीके से है तो यहाँ पर आप देख पाएंगे इस तरीके से यहाँ पर दिया गया। अगर आपके पास हायर क्वालिफिकेशन होगा, हायर एजुकेशन होगा, जैसे कि एम ई एम टेक या बी बी टेक, तो उसके लिए आपको इसमें कुछ बोनस पॉइंट यहाँ पर दिए जाएंगे। लेकिन एजुकेशनल के लिए वेटेज जो है फोर्टी परसेंट आपका रहने वाली है। उसके बाद यहाँ पर फोर्टी परसेंट वेटेज दिया गया है वर्किंग एक्सपीरियंस का। अगर आप जहाँ पर भी काम किए हैं तो उस अनुसार से उसका भी यहाँ पर अलग अलग क्राइटेरिया दिया गया है। तो इसमें भी आपको मैक्सिमम फोर्टी परसेंट वेटेज experience का रहने वाली है। और यहाँ पर बच गए चालीस चालीस अस्सी और बीस बच गए, तो ट्वेंटी परसेंट यहाँ पर प्रोफेशनल प्रोफिशिएंसी टेस्ट का वेटेज ट्वेंटी परसेंट रखा गया। तो इसमें भी यहाँ पर आपको क्राइटेरिया दिया गया दस मार्क, पाँच मार्क और पाँच मार्क, तो ये टोटल मिला करके ट्वेंटी। इस तरीके से आपका इसमें हंड्रेड परसेंट वेटेज होता है और हंड्रेड परसेंट वेटेज में जितना आप स्कोर करोगे उसके आधार पर आपका इसमें सिलेक्शन होने वाली है। यहाँ पर मंथली सैलरी की बात करें तो जेड क्लास में आपको सीनियर टेक्निकल एसोसिएट के पोस्ट पे बत्तीस हज़ार, वाई क्लास में चौंतीस हज़ार और एक्स क्लास में सैंतीस हज़ार। वहीं पर जूनियर टेक्निकल एसोसिएट में आपको पच्चीस हज़ार, जेड क्लास में, वाई क्लास में सत्ताईस हज़ार और एक्स क्लास में तीस हज़ार ये आपको मिलने वाली है। तो इनमें से और भी सारे यहाँ पर आपको डेली अलाउंस और भी कुछ कुछ यहाँ पर आपको बेनिफिट्स मिलने वाले हैं, अलग से दिए जाएंगे जो कि इसके अलावे होंगे, तो ये आपको इंक्लूड कर दिया जाएगा। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन। इसका जो ड्यूरेशन है यहाँ पर दिया गया है कि कॉन्ट्रैक्ट जो इंगेजमेंट है आपका उन्नीस ग्यारह दो हज़ार तेईस तक रहने वाली है, जो कि पिछले आरआरबी का जो नोटिस निकला था ये डेट यहाँ पर दिया गया है कि इस डेट तक ये लोग कॉन्ट्रैक्ट बेसिक पर काम करवाएंगे। उसके बाद ही आपको या उससे पहले भी आरआरबी जेई की परमानेंट वैकेंसी जब भी आती है तब तक ये रहने वाली है, जो कि यहाँ पर भी लिखा गया है कि जब तक रेगुलर सिलेक्टेड कैंडिडेट नहीं आ जाते हैं तब तक आपकी ये रहने की और ज़्यादा से ज़्यादा उन्नीस ग्यारह दो हज़ार तेईस तक रह सकती है। तो ये था इसका डिटेल इन्फॉर्मेशन। I hope आप इसको समझे होंगे। इनको कैसे अप्लाई करना है तो आपको मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूंगा, तो वहाँ पर आप लोग पहले ऑनलाइन ऐप्स को अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद यहाँ पर आपको इसका डॉक्यूमेंट भी सेंड करना होगा, तो वो भी यहाँ पर इसका जो notification पीडीएफ है आप लोग डाउनलोड करके पढ़ लीजिए अच्छे से। उसके बाद अगर आप इसमें एलिजिबल हैं, इंटरेस्टेड हैं तो ज़रूर से इसमें अप्लाई कर सकते हैं। तो I hope आप इसको समझे होंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. ये इसका एप्लीकेशन फॉर्मेट है, इसको देख लीजिएगा। यहाँ पर एड्रेस भी दिया गया है, यहाँ पर आपको सेंड करने होंगे और अप्लाई का लिंक जो है मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया और thank you. Video को जरूर से लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा।